mobile se एक नया resume बनाने का बेहद ही सिंपल सा तरीका आप लोगों को बताने वाला हूं। सो वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। Now first of all अपने फ़ोन का प्ले स्टोर ओपन करना होगा। अब यहाँ पे सर्च करना होगा resume पीडीएफ मेकर। Then इस तरह का आपके सामने एप्लीकेशन आएगा। यहाँ पे आपको क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर लेना होगा। अब इंस्टॉल हो जाने के बाद आपको ओपन पे क्लिक कर देना होगा। अब इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा, ऊपर लिखा शो हो जाएगा resume पीडीएफ मेकर। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन का डेटा बंद कर देना होगा ताकि कोई भी ऐड यहाँ पे शो ना हो। अब आपको यहाँ पे नीचे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके एक प्रोफाइल नेम आपको यहाँ पे टाइप कर देना होगा। आप अपना नाम ही यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। उसके बाद ऐड पर क्लिक कर देना होगा। अब यहाँ पे आपको एडिट के बटन पे क्लिक करके यहाँ से एडिट कर सकते हैं। बाकी व्यू पे क्लिक करके इतना फॉर्मेट इस एप्लीकेशन में ऐड होता है, इस फॉर्मेट में अपने आप resume को सिलेक्ट कर सकते हैं। Then उसके बाद यहाँ पे थ्री डॉट के आइकन पे क्लिक करके प्रोफाइल यहाँ पे रिनेम कर सकते हैं, डुप्लीकेट बना सकते हैं और यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। अब resume क्रिएट करने के लिए आपको एडिट वाले बटन पे क्लिक करना होगा। पहला ऑप्शन शो हो जाएगा बेसिक पर्सनल इन्फॉर्मेशन। इससे पहले ही ये जितने ऑप्शन यहाँ पे शो हो रहे हैं, आपको यहाँ पे नीचे मैनेज सेलेक्ट का ऑप्शन शो होगा, इस पे आपको क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे फ्रेंड्स जैसे कि आप अपना डिक्लेरेशन और साइन हटाना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके इसको यहाँ से हटा सकते हैं। बाकी यहाँ पे जितने भी और भी एक्स्ट्रा ऐड करना चाहते हैं, जैसे कि डिक्लेरेशन अगर आप ऐड करना चाहते हैं इस पर क्लिक कर देना होगा। और उसके बाद अपनी हॉबीज़ ऐड करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कर देना होगा। इंटरेस्टेड दिखाना चाहते हैं इसको भी आपको यहाँ पे टिक कर देना होगा। और अपना रेफरेंस दिखाना चाहते हैं किस किसी के रेफरेंस से अगर आप जा रहे हैं तो इसको भी यहाँ से सेलेक्ट कर दीजिए। Then उसके बाद अदर भी यहाँ पे पाँच छः जो बच रहे हैं इसको भी अगर आप उसमें शो करना चाहते हैं इसको यहाँ से ऐड कर लीजिएगा। यहाँ पे हम यहाँ पे चार ऐड कर दे रहे हैं, जैसे कि हॉबीज़ यहाँ पे हम हटा दे रहे हैं, ये तीनों रहने देते हैं। यहाँ पे फर्स्ट वाला बेसिक पर्सनल इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे हर कॉलम को फिल करके आपको बैक करना होगा। जैसे कि बेसिक पर्सनल इन्फॉर्मेशन जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फर्स्ट में आपको पहले फ़ोटो एक आपको अपलोड करना होगा। इसके लिए आपको अपलोड पे क्लिक करना होगा, गैलरी से फ़ोटो सेलेक्ट करके आपको अपलोड कर देना होगा। तो यहाँ से फ़ोटो सेलेक्ट करके आप चाहें तो यहाँ से रोटेट वगैरह कर सकते हैं अगर फ़ोटो रोटेट होगी तो। Then उसके बाद यहाँ से आप इसको पकड़ के यहाँ से आप क्रॉप कर सकते हैं। क्रॉप करने के बाद यहाँ पे ऊपर क्रॉप पे क्लिक कर देंगे तो फोटो आपकी सिलेक्ट हो जाएगी। नेम लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको अपना नेम इंटर कर देना होगा। Then mobile number यहाँ पे इंटर कर देना होगा, ईमेल आईडी इंटर कर देना होगा। उसके बाद resume हेडलाइन, resume हेडलाइन में आपको resume लिख देना होगा। Then उसके बाद यहाँ पे लिंक्डइन का ये ऑप्शनल है, इसको छोड़ दीजिएगा। अब दूसरा ऑप्शन है ऑब्जेक्टिव का, आपको इस पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे ऑब्जेक्टिव में चाहें तो यहाँ पे आप कुछ अपने से लिख सकते हैं। बाकी फ्रेंड्स यहाँ पे प्लस का आइकन पे आपको क्लिक करना होगा तो यहाँ पे बने बनाए फॉर्मेट में यहाँ पे शो हो जाएगा। तो जो भी आपके हिसाब से ठीक होगा उसको आपको सेलेक्ट कर देना होगा। जैसे कि मैं यहाँ पे अभी सेलेक्ट कर दे रहा हूँ ये वाला। तो आपको इस तरीके से आपको इसको सिलेक्ट कर लेना होगा जो आपकी इसमें से बेस्ट लगे। उसके बाद आपको फिर से बैक कर देना होगा। अब यहाँ पे तीसरा है स्किल, आपको इस पर फिर से क्लिक करना होगा। Then यहाँ पे प्लस के आइकन पे क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे जो भी आपकी स्किल होगी उसको यहाँ पे आपको नोट डाउन कर देना होगा। अब उसके बाद यहाँ से आपको बैक कर लेना होगा। नेक्स्ट है एक्सपीरियंस, आपको इस पर क्लिक करना होगा। Then उसके बाद यहाँ पे प्लस के आइकन पे क्लिक कर देना होगा। अब जिस भी ऑर्गेनाइजेशन का आपका एक्सपीरियंस है उस ऑर्गेनाइजेशन का यहाँ पे आपको नाम लिखना होगा। उसके बाद डेजिग्नेशन में आपका जिस भी जो भी आपका पोस्ट रहा होगा वो आपको यहाँ पे लिखना होगा। Then उसके बाद आपने उस ऑर्गेनाइजेशन में कब से कब तक काम किया वो यहाँ पे आपको डेट लिख देना होगा। Then आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है वो यहाँ पे आपको टाइप कर देना होगा। अब आपको यहाँ से बैक कर लेना होगा। Then उसके बाद आपका प्रोजेक्ट कोई रहा होगा तो उसकी डिटेल्स यहाँ पे आपको फिल करनी होगी, अदरवाइज आपको इसको बैक कर लेना होगा। अब आपको आता है यहाँ पे मेन एजुकेशन, आपको इस पर क्लिक करना होगा। Then उसके बाद प्लस के आइकन पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे फ्रेंड्स आपको जो आपकी हायर क्वालिफिकेशन होगी उसको आपको फर्स्ट नंबर पे यहाँ पे इंटर करना होगा। जैसे कि अगर आपने बीएड वगैरह कर रखा है या फिर आपका बीटीसी वगैरह है या फिर आपका टेक्निकल कोई कोर्स है बीटेक वगैरह, तो वो आपको फर्स्ट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको देनी है फर्स्ट में। जैसे कि जो भी कोर्स रहा होगा वो डिग्री या फिर यहाँ पे आपकी जो यूनिवर्सिटी रही होगी, आपका ग्रेड का रहा होगा, उसके बाद आपने किस ईयर में इसको कंप्लीट किया था वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे सब आपको दे देना होगा। उसके बाद आपको ऐड करने के लिए जैसे कि आपको इसका लोअर इसका जो है आपको क्वालिफिकेशन उसको देने के लिए ऐड पे फिर से क्लिक करना होगा, सेकेंड वाली आ जाएगी तो यहाँ पे आपको उसकी लोअर वाली यहाँ पे उसकी डिटेल्स फिल कर देना होगा। Then उसके बाद और भी कोई आपको फिल करना है तो फिर से प्लस के आइकन पे क्लिक करके उसकी भी डिटेल्स यहाँ पे आपको दे देना होगा। अब इस तरीके से अपनी क्वालिफिकेशन के डिटेल्स आपको फिल कर लेना होगा। उसके बाद आपको बैक कर देना होगा। अब नेक्स्ट आता है एडिशनल पर्सनल इन्फॉर्मेशन, इस पर क्लिक करना होगा। Then उसके बाद यहाँ पे आपका एड्रेस का जो भी डिटेल्स होगा उसको यहाँ पे फिल करना होगा। एड्रेस में सबसे पहले आपको अपने फादर का डिटेल्स लिख देना होगा, जैसे कि सन ऑफ या डॉटर ऑफ लिख के उसके बाद आपको अपना एड्रेस लिख देना होगा ताकि अपने फादर का नाम भी यहाँ पे आपका शो हो जाए। उसके बाद जो भी आपकी लैंग्वेज होगी वो आपको लिख देना होगा, जैसे कि हिंदी, इंग्लिश जो भी हो वो आपको यहाँ पे शो कर देना होगा। आपकी डेट ऑफ बर्थ जो होगी वो यहाँ पे टाइप कर देना होगा। Then उसके बाद अगर आपका फेसबुक अकाउंट है, ट्विटर अकाउंट है, उसकी डिटेल्स यहाँ पे देना चाहते हैं तो उसको भी यहाँ पे शो कर सकते हैं। आपका मैरिटल स्टेटस जो होगा वो यहाँ पे आप लिख सकते हैं, जैसे मैरिड हैं या अनमैरिड हैं। नेशनैलिटी जो होगी इंडियन या अदर, वो उसको यहाँ पे शो कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जितना भी डिटेल्स है वो सब ऑप्शनल है, जो भी आप छोड़ना चाहते हैं उसको छोड़ सकते हैं। आपका जेंडर जो हो वो यहाँ पे शो कर सकते हैं। ड्राइविंग लाइसेंस है तो उसको भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अब इस तरीके से डिटेल्स फिल करके आपको बैक कर देना होगा। अब उसके बाद यहाँ पे अगला ऑप्शन है इंटरेस्ट का, इस पर क्लिक करना होगा, प्लस के आइकन पर क्लिक करना होगा। अब जिस भी एरिया में आपका इंटरेस्ट हो उसको यहाँ पे टाइप कर देना होगा, कर लेना होगा। Then उसके बाद यहाँ पे रेफरेंस, अगर आप किसी की रेफरेंस के थ्रू जा रहे हैं कंपनी में तो उसका नाम यहाँ पे डिटेल्स वगैरह दे देना होगा। प्लस के आइकन पे क्लिक करके यहाँ पे रेफरेंस जिसके थ्रू जा रहे हैं उसका नाम लिखना होगा, उसका डिजिग्नेशन लिखना होगा, उसका ऑर्गेनाइजेशन, फ़ोन, ईमेल आईडी, उसकी डिटेल्स यहाँ पे फिल कर देनी होगी। उसके बाद आपको यहाँ पे बैक कर लेना होगा। अब यहाँ पे आता है डिक्लेरेशन, उसके बाद सिग्नेचर, इस पर क्लिक करना होगा।
डिक्लेरेशन में जो भी आप लिखना चाहते हैं यहाँ पे आप चाहें तो प्लस के आइकन पे क्लिक करके यहाँ पे बना बनाया जो फॉर्मेट मिल जाता है उसके हिसाब से यहाँ पे आपको चूज कर लेना होगा। Then उसके बाद यहाँ पे सिग्नेचर के लिए आपको इस पर क्लिक करना होगा। आप चाहें तो आप यहाँ पे मैनुअली ड्रॉ कर सकते हैं, जो भी आपकी सिग्नेचर हो उसके बाद ओके पे क्लिक कर सकते हैं। बाकी आप चाहें तो अपलोड पे क्लिक करके यहाँ से अपने फोल्डर से ही यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। Then उसके बाद फ्रेंड्स अब आपको यहाँ पे पूरा फॉर्मेट आपका बन चुका है। अब आपको यहाँ पे बैक कर लेना होगा। बैक करने के बाद नीचे आपका ऑप्शन मिलेगा शो resume का, या फिर ऊपर ही आपको यहाँ पे आई का ऑप्शन शो हो जाएगा। तो आप किस दोनों में से किसी एक पर क्लिक कर दीजिएगा। Then यहाँ पे आपका जो फॉर्मेट हो इस एप्लीकेशन का वो यहाँ पे शो हो जाएगा बना बनाया। तो जिस भी फॉर्मेट में आप यहाँ पे अपना resume डाउनलोड करना चाहते हो उस फॉर्मेट पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे जो भी आपका resume होगा वो फॉर्मेट यहाँ पे शो हो जाएगा। बाकी फ्रेंड्स यहाँ पे नीचे आपको कई सारा ऑप्शन मिल जाता है, जैसे कि इसका फॉर्मेट का जो कलर है वो चेंज करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे आप जो है इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे वो अपने हिसाब से यहाँ पे चूज कर लीजिएगा। अब यहाँ पे ईमेल के थ्रू भी किसी को भेज सकते हैं, पीडीएफ यहाँ पे जो है आप इसका बना सकते हैं। इसको यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर सकते हैं, यहीं से डायरेक्ट किसी को शेयर भी कर सकते हैं। बाकी फ्रेंड्स यहाँ पे ऊपर अगर इसमें से कोई भी अभी त्रुटि हुई है तो यहाँ पे ऊपर पेंसिल के आइकन पे क्लिक करना होगा, जिसमें आप सुधार करना चाहते हैं उस पर क्लिक करके इसको यहाँ से सुधार सकते हैं। अब यहाँ पे फ्रेंड्स आप अगर इसमें कोई भी डाउट हो तो हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी और भी किसी फॉर्मेट में इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे अलग से जो फॉर्मेट दिया गया उस पर क्लिक करना होगा। आपके सामने अलग-अलग फॉर्मेट यहाँ पे आ जाएगा। आपको जो अच्छा लगे उस फॉर्मेट को यहाँ पे ला के उसको यहाँ से डाउनलोड कर लेना होगा। बाकी बाद में इस resume में कोई भी चेंजेस आप करना चाहते हैं तो इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। उसके बाद यहाँ पे एडिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। आपका क्वालिफिकेशन जैसे हायर हो चुका है तो आपको इसको यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं, यहाँ पे और भी ऐड कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन के द्वारा आप किसी का भी resume बना के यहाँ से सेंड कर सकते हैं।